हेलो एवरीवन, मैं अंकुर वावेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Magnet Brains Hindi medium पर। आज हम बात करने वाले हैं class 12th geography के Chapter नंबर 9 के NCERT Solutions के बारे में। हमने सब कुछ देख लिया इस Chapter के बारे में, अब इसके जो पीछे प्रश्न दिए गए हैं उनके सॉल्यूशंस पर भी हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं तो हमारे सामने कुछ बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे, मतलब मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन है जिनको आप एमसीक्यू कहते हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्न कहते हैं, वो आएंगे। तो ये एक प्रश्न आपके सामने आया है कि प्रादेशीय नियोजन का संबंध है और चार ऑप्शन दिए गए हैं। आर्थिक व्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों का विकास, क्षेत्रीय विशेष के विकास का उपागम, परिवहन जल तंत्र में क्षेत्रीय अंतर और ग्रामीण क्षेत्रों का विकास। इन चारों में से आपको एक सही जवाब यहां पर देना है। तो क्या हो जाएगा? क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम। अगला है आईटीडीपी निम्नलिखित में से किस संदर्भ में वर्णित है? चार ऑप्शन बताए गए हैं, मतलब उसका फुल फॉर्म आपको पता हो, ट्रांसलेटेड फॉर्म में पता हो। I फॉर मतलब क्या हो जाएगा? आई आईटीडीपी का मतलब क्या हो जाएगा ये बताना है। इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम होगा यहां पर। तो अब अगर आप बात करें तो यहां पर समन्वित पर्यटन विकास विकास प्रोग्राम, समन्वित यात्रा विकास प्रोग्राम, समन्वित जनजाति विकास प्रोग्राम, समन्वित परिवहन विकास प्रोग्राम। क्या होगा सही जवाब? क्या हो जाएगा? समन्वित जनजाति। अब टी फॉर टूरिज्म भी आ जाएगा, टी फॉर टूरिज्म भी आ जाएगा, पर्यटन हो गया। और कुछ लोग कर लेंगे टी फॉर ट्रांसपोर्टेशन। तो आपको याद रखना है यहाँ टी फॉर ना तो टूरिज्म है ना तो ट्रांसपोर्टेशन है, टी फॉर ट्राइबल मतलब जनजातियों के लिए बात की गई है, बाकी तो सब कुछ सेम है। डेवलपमेंट प्रोग्राम है और इंटीग्रेटेड है, तो ये तो सब चीजें आप देख पा रहे हैं, सब में कॉमन है, समन्वित सबके अंदर कॉमन है, कोई दिक्कत नहीं। विकास प्रोग्राम अगर आप देख पाए तो सबका कॉमन है, सिर्फ एक शब्द से आपको पहचानना है, मतलब आई का और टी, आई का और डीपी का सब सेम है। टी का आपको सही पता होना चाहिए। तो ये किसके लिए? टी फॉर ट्राइबल मतलब जनजातियों के लिए बात की जा रही है। अगले प्रश्न की बात करें, प्रश्न नंबर 3, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास के लिए इनमें से कौन सा महत्वपूर्ण कारक है? कृषि विकास, पारितंत्र विकास, परिवहन विकास और भूमि उपनिवेशन। क्या इसका सही जवाब है? तो वो आपके सामने कृषि विकास। इससे क्या हुआ? इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में एग्रीकल्चर डेवलपमेंट हुआ और ये नहर आप देखेंगे सूखे वाले क्षेत्र में आई है, राजस्थान के थार मरुस्थल वाले भूभाग में। अब आते हैं अगले प्रश्न, अगले टाइप के प्रश्न पर, जहां पर आपको उत्तर लगभग 30 शब्दों में लिखना है, मतलब कम से कम 3 लाइन के अंदर आपको आपका आंसर देना है। भारमौर जनजाति क्षेत्र में समन्वित जनजातीय विकास का एक कार्यक्रम जिसको आईटीडीपी कहा गया है, इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम के सामाजिक लाभ क्या हैं ये बताने हैं। भारमौर जनजाति क्षेत्र में समन्वित जनजातीय विकास कार्यक्रम के लागू होने से प्राप्त सामाजिक लाभों में साक्षरता दर में तेजी से वृद्धि, लिंग अनुपात में सुधार, बाल विवाह में कमी शामिल है। इस क्षेत्र में स्त्री साक्षरता दर 1971 में 1.88 से बढ़कर 2001 में कितनी हो गई है? बयालीस दशमलव चार, बयालीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत हो गई है।
अगला प्रश्न आता है प्रश्न नंबर दो, सतत पोषणीय विकास की संकल्पना को परिभाषित कीजिए, है ना, मतलब जो इसकी जो सोचा गया है इसके बारे में वो बताना आपको। तो विश्व पर्यावरण और विकास आयोग है ना, जिसको WECD कहते हैं, वर्ल्ड एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट जो कमीशन है, उसने क्या किया है कि विश्व पर्यावरण और विकास आयोग ने सतत पोषणीय विकास को 1987 में our common future, our common future मतलब क्या हो गया, हमारा साझा भविष्य, हिंदी में क्या कह देंगे, हमारा साझा भविष्य, इस नाम से उसने, है ना, इस नाम से अपनी रिपोर्ट प्रकाशित की थी। एक ऐसा विकास जिसमें भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकताओं की पूर्ति को प्रभावित किए बिना वर्तमान पीढ़ी द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करना, उसको क्या कहेंगे, सतत पोषणीय विकास कहेंगे। इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र पर सिंचाई के सकारात्मक प्रभाव क्या पड़े हैं ये बताने हैं। तो अब चूंकि आपको पता है कि भाई इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में कृषि क्षेत्र में ज्यादा काम हुआ है, तो सिंचाई का सकारात्मक प्रभाव इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में नहरों द्वारा सिंचित क्षेत्र से विस्तार, सिंचित क्षेत्र के विस्तार से बोए गए क्षेत्र में विस्तार हुआ है तथा फसलों की सघनता में वृद्धि हुई है, डेंसिटी, क्रॉप डेंसिटी बढ़ी है। यहाँ की पारंपरिक फसलों चना, बाजरा, ज्वार के स्थान पर गेहूं, कपास, मूंगफली, चावल ने ले ली, जो कि सघन सिंचाई का परिणाम है। यहाँ पर डेंस इरिगेशन के कारण यह सबको संभव हो पाया है। अगला प्रश्न है कि इस प्रश्न का उत्तर हमें लगभग डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है। प्रश्न क्या है, सूखा संभावी क्षेत्र कार्यक्रम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। यह कार्यक्रम देश में शुष्क भूमि कृषि विकास में कैसे सहायक है, इसके ऊपर आपको बात लिखनी है। तो उत्तर क्या है, सूखा संभावी क्षेत्र कार्यक्रम का शुभारंभ चौथी पंचवर्षीय योजना में हुआ है। कब हुआ है? फोर्थ प्लानिंग कमीशन के अंदर किया गया है। इसका उद्देश्य सूखा संभावी क्षेत्रों में लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना तथा सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए उत्पाद के साधनों को विकसित करना था ना। क्या करना था? उत्पाद के साधनों को विकसित करना था। किंतु बाद में इसमें सिंचाई परियोजनाओं, भूमि विकास कार्यक्रमों, वनीकरण, चरागाह विकास तथा आधारभूत ग्रामीण अवसंरचना जैसे विद्युत सड़कों, बाजार ऋण सुविधाओं व सेवाओं पर जोर दिया गया है। तो जो यहां पर पूछा गया था कि आपको बताना सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम पर टिप्पणी लिखें और देश में शुष्क भूमि कृषि विकास बैंक कैसे सहायक है, तो ये हमने बात करी है। इन क्षेत्रों का विकास करने की रणनीतियों में समन्वित जल संभर विकास कार्यक्रम अपनाना शामिल है। इसके अलावा जल, मिट्टी, पौधे, मानव तथा पशु जनसंख्या के बीच पारिस्थितिकीय संतुलन, जिसको इको सिस्टम बैलेंस कहते हैं, इकोसिस्टम या पारिस्थितिकीय संतुलन पुनः स्थापना पर अधिक ध्यान देना चाहिए। 1967 में योजना आयोग ने देश में सड़सठ जिलों की पहचान पूर्ण या आंशिक सूखा संभावी जिलों के रूप में की। 1972 में सिंचाई आयोग ने 30 प्रतिशत सिंचित क्षेत्र का मापदंड लेकर सूखा संभावी क्षेत्रों का परिसीमन किया है ना। क्या किया? 30 परसेंट सिंचित क्षेत्र का मापदंड लेकर सूखा संभावी क्षेत्रों का परिसीमन किया। इसके अंतर्गत राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के मराठवाड़ा क्षेत्र, आंध्र प्रदेश के रॉयल सीमा व तेलंगाना पठार, कर्नाटक पठार, तमिलनाडु की उच्च भूमि एवं आंतरिक भाग के शुष्क और अर्ध शुष्क भागों में फैला हुआ है। पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान के सूखा प्रभावित क्षेत्र सिंचाई के प्रसार के कारण सूखे से बच जाते हैं। अगला प्रश्न आता है आपके सामने, प्रश्न नंबर दो, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देने के लिए उपाय सुझाएं। इंदिरा गांधी नहर, जिसे पहले राजस्थान नहर कहा जाता था, न केवल भारत में बल्कि विश्व के सबसे बड़े नहर तंत्रों में से एक है। 1948 में कंवर सेन द्वारा संकल्पित यह नहर परियोजना 31 मार्च उन्नीस को प्रारंभ हुई। कब हुई? 31 मार्च उन्नीस को प्रारंभ हुई। सतलुज एवं ब्यास नदी के संगम पर, सतलुज एवं ब्यास नदी के जल को या सतलुज एवं ब्यास नदी के संगम पर पंजाब के हरके नामक हरके नामक बांध पंजाब के हरके नामक बांध पर रोककर यह नहर निकाली गई है, जिससे राजस्थान के थार मरुस्थल की उन्नीस दशमलव छह लाख हेक्टेयर कृषि योग्य भूमि सिंचित हुई है या उसको सुविधा प्रदान हुई है सिंचाई की। इस नहर तंत्र की कुल लंबाई 9060 किलोमीटर है। नहर तंत्र मतलब नहर और उसकी उप नहरों को मिलाकर 9060 किलोमीटर में फैली है। इस नहर का निर्माण कार्य दो चरणों में पूरा हुआ। चरण एक चरण एक के कमान क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा 1960 के दशक में प्रारंभ हो गई। चरण दो में सिंचाई 1980 के दशक के मध्य में आरंभ हुई, मतलब 20 साल बाद। इस नहर के कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देने वाले प्रस्तावित सात उपायों में से पांच उपाय पारिस्थितिकी संतुलन को पुनः स्थापित करने पर बल देते हैं। जैसे एक एक करके देख लेते हैं क्या है। जल प्रबंधन नीति का कठोरता से कार्यान्वयन करना ताकि फसल रक्षण, सिंचाई व चरागाह विकास की व्यवस्था की जा सके। तो जल प्रबंधन नीति को आप कठोरता से लागू करेंगे। दूसरा क्या है, इस क्षेत्र में जल सघन फसलों को नहीं बोया जाएगा, मतलब जो जल सघन फसलें हैं उन क्षेत्र को आप नहीं लगाएंगे, बल्कि बागायती कृषि में खट्टे फलों की खेती आप करेंगे। तीसरा, कमान क्षेत्र में नहर के जल का समान वितरण होना चाहिए तथा मार्ग में बहते जल की क्षति को कम करने के उपाय किए जाने चाहिए, जैसे नालों को पक्का करना, भूमि विकास तथा समतल एवं बाड़बंदी पद्धति लागू करनी चाहिए। जलाक्रांता एवं लवणता से प्रभावित भूमि का पुनरुद्धार करना चाहिए। गहन सिंचाई से जल बहाव हो जाता है, उसका पुनरुद्धार करें। वनीकरण, वृक्ष वृक्षों के रक्षण मेखला का विकास, चरागाह विकास के अलावा पारितंत्र विकास पर जोर देना चाहिए। अब क्या जाएगा आपका, इस क्षेत्र के आर्थिक रूप से कमजोर भू आवंटियों को कृषि के लिए वित्तीय एवं संस्थागत सहायता मिलनी चाहिए। सातवां क्या है, केवल कृषि और पशुपालन के विकास से सतत पोषण विकास संभव नहीं है।
बल्कि अर्थव्यवस्था के अन्य सेक्टरों का भी यहां विकास किया जाना चाहिए, ताकि कृषि सेवा केंद्रों और विपणन केंद्रों के बीच प्रकार्यात्मक संबंध बन सके, है ना। तो ये सात पॉइंट हैं जिनमें से पांच को वहां पर क्या कर लिया गया है, मान लिया गया है। तो ये NCERT Solutions थे जिनको हमने देखा एक एक करके, एक एक हर एक प्रश्न का एक मॉडल उत्तर देखा। आप भी इनको देखिए, लिखिए, लिखने का प्रयास कीजिए, चेक कीजिए आप कैसा लिख पा रहे हैं। Magnet Brains अपने हाई क्वालिटी एजुकेशन के लिए जाना जाता है, साथ ही निःशुल्क शिक्षा के लिए हम बहुत सारे कोर्स ऑफर करते हैं, जैसे आप देख पाते हैं हमारे top courses CBSE English medium, Hindi medium, NTSE, Olympiad, CUET, UP, Bihar board, spoken, ये सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क में मिलते हैं हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर, हमारे एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का उपयोग करने के लिए टाइप करें www.magnetbrains.com। तो इन दोनों जगह पर, एप्लीकेशन पर और वेबसाइट पर आपको कोर्स जो है बड़े सिस्टमेटिक तरीके से मिलेगा। आपको कोर्स चुनना है, कोर्स के बाद आपको आपका क्लास चुननी है, क्लास के बाद सब्जेक्ट चुनना है, चैप्टर चुनना है और आपके वीडियो देखना आपको स्टार्ट कर देना है। बुक्स एंड ई बुक्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। इसके अलावा आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। ये वीडियो आप देख रहे हैं Magnet Brains के Hindi channel Magnet Brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जमकर शेयर करें। धन्यवाद।